नुश्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूटूब चैनल इस्टे हेल्दी में स्वागत है आज हम आपको बताएंगे उन बच्चों के बारे में जिनके जन्म सही ओंट और तालूग कड़े होते हैं दोस्तों अगर आपने हमारा यूटूब चैनल इस्टे हेल्दी को अभी दक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इसको आप जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजे जिससे की हमारे आने वाले और फिवी वीडियो वो आपडेट्स आपको मिलते रहेंगे हमारे बीच पैदा होने वाले कुछ बच्चे कटे ओटों के साथ पैदा होते हैं इसका इलाज बहुत जरूरी होता है अगर इस पर ठीक तरह से इलाज नहीं किया गया तो बच्चे को आगे सलकर कई समस्यां आ सकती हैं जैसे कि उसका ठीक से ना बोल पाना, अच्छे से कुछ ना खाबाना या ना पी पाना, खासी जुगाम होना वा बार बच्चे का बीमार पढ़ना इन कटे हुए ओटों का इलाज सिर्फ ओपरेशन दोरा किया जा सकता है और हमारे भारत में कुछ अच्चे हॉस्पिटल है जिसमें की इनका इलाज किया जाता है तो दोस्तों अब हम आपको बताएंगे कि वो हॉस्पिटल कौन-कौन से हैं तो सबसे पहले दोस्तों कुछ प्राइविट हॉस्पिटल हैं वो हैं सर कंगाराम हॉस्पिटल न्यू डेली, मेदानता हॉस्पिटल गुर्गाउं, फॉर्टेस हॉस्पिटल नियर हुड़ा सेटी सेंटर गुर्गाउं, मूल्चंद हॉस्पिटल न्यू डेली एंड लास्ट में अपुलो हॉस्पिटल डेली, तो दोस्तों ये थे कुछ प्राइवेट होस्पिटल अब हम बताएंगे आपको कुछ गवर्रमेंट होस्पिटल दोस्तों सबसे पहले है एम्स डैली, एफमसी पुने और इस पर एक एंजियो भी काम करता है दोस्तों इस सर्जरी के लिए उसका नाम है स्माइल ट्रेन अगर आप एंजियो के तहएट अपना सर्जरी कराना चाहते हैं किसी की तो आप एंजियो से बात कर सकते हैं दोस्तों हम आसा करते हैं कि आपको हमारी जानकारी जरूर पसंद आई होगी दोस्तों अगर आपके मन में कोई और भी सवाल है इस सर्जरी को लेकर तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा आपने फ्रेंड्सों में शेयर करें जिससे की ये जानकारी और लोगों को भी मिल पाए थाइस्टों कोषकी ये वीडियो जोजयादा जिससे की ये पाए